हाथरस पीड़िता के साथ गैंगरेप और मौत को लेकर देश का गुस्सा कम नहीं हुआ है। हाथरस के गैंगरेप केस में अब एक नया मोड़ आ गया है। इस मामले में गिरफ्तार चारों आरोपियों ने जेल के हाथरस के एसपी को एक चिट्ठी लिखकर खुद को निर्दोष बताया है। उन्होंने गलत ढंग से फंसाए जाने का आरोप लगाते हुए हत्या के लिए पीड़िता के परिवार वालों को जिम्मेदार ठहराया है। मुख्य आरोपी संदीप ने इस चिट्ठी में लिखा है कि पीड़िता से मेरी दोस्ती थी और यह बात उसके घर वालों को पसंद नहीं थी। चिट्ठी के मुताबिक इसी गुस्से में पीड़िता की मां और भाई ने उसकी पिटाई की, जिससे उसकी मौत हो गई। जेल में बंद चारों आरोपियों ने पूरे मामले की जांच कराकर न्याय दिलाने की मांग की है। मुख्य आरोपी संदीप की ओर से लिखी गई चिट्ठी है, जिस पर बाकी आरोपियों लवकुश, रवि, रामकुमार उर्फ रामू ने भी अपने अंगूठे लगाए हैं। आरोपियों ने लिखा है कि उनके ऊपर लगाए गए सारे आरोप झूठे हैं। उन्होंने एफआईआर में अलग-अलग दिन आरोपियों के नाम बढ़ाने और धाराएं जोड़ने का भी उल्लेख किया है। मुख्य आरोपी संदीप ठाकुर ने पुलिस अधीक्षक हाथरस को पत्र लिखकर कहा है कि उसे झूठे केस में मृतका के परिजनों ने ही फंसाया है। पत्र में उसने लिखा है कि उसकी दोस्ती मृतका के साथ थी और यह बात उसके परिवार को पसंद नहीं थी। इतना ही नहीं, 14 सितंबर के दिन वह मृतका से खेत में मिला था और उस वक्त उसके भाई और मां भी थे, लेकिन मृतका ने मुझे तुरंत वहां से भेज दिया। इसके बाद मां और भाई ने उसकी पिटाई की। संदीप ने अपनी चिट्ठी में लिखा है कि हम दोनों के बीच अच्छी दोस्ती थी। वह मृतका से मुलाकात करता था और फोन पर भी बात करता था, लेकिन यह बात उसके परिवार को पसंद नहीं थी। पीड़िता के घर वालों को यह बात मंजूर नहीं थी। पूरा परिवार इस बात को लेकर नाराज था। उन्होंने परिवार वालों पर ही पीड़ित को मारने के आरोप लगाए हैं। घटना वाले दिन भी खेत में मुलाकात हुई थी, लेकिन उसने मुझे वहां से जाने को कह दिया। इसके बाद मैं घर चला आया। बाद में मुझे गांव वालों से पता चला कि मृतका की मां और उसके भाई ने उसके साथ मारपीट की है। बाद में इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। संदीप ने अपने पत्र में खुद को और तीन अन्य लोगों को निर्दोष बताते हुए मृतका की मां और भाई पर झूठ बोलने का आरोप लगाया है। साथ ही न्याय की गुहार भी लगाई है। उन्होंने कहा है कि घटना के बाद अलग-अलग दिन पर आरोपियों के नाम शामिल किए गए और उन लोगों को जेल भेजा गया। आरोपी का कहना है कि मुझे कुछ देर बाद गांव वालों से पता चला कि मेरी पीड़िता से दोस्ती थी, इसीलिए उसके भाई और मां ने उसे पीटा है। पिटाई के कारण उसे गंभीर चोटें आई, बाद में वह मर गई।
मैंने कभी भी पीड़िता को मारा नहीं और ना ही उसके साथ कभी भी कोई गलत काम किया। इस पत्र में उन्होंने कहा कि पूरा मामला ऑनर किलिंग का है। केस में आए दिन नए दावों से मामले में नया मोड़ आ जाता है। सूत्रों के अनुसार चारों आरोपियों के मोबाइल फोन की कॉल डिटेल्स निकलवाई है, साथ ही पीड़ित के परिजनों के नंबर भी सीडीआर निकलवाई है। पुलिस मिलान कर रही है कि वारदात वाले दिन आरोपियों और पीड़ितों के परिजनों की लोकेशन कहां-कहां थी। आरोपी के परिजन लगातार कह रहे हैं कि घटना के वक्त वे वहां मौजूद नहीं थे। बताया जा रहा है कि पुलिस यह भी जांच कर रही है कि आरोपी और पीड़ित पक्ष के बीच फोन पर बात होती थी या नहीं। दोनों पक्षों के घर आसपास होने के चलते संबंध कैसे थे। सूत्रों के अनुसार कॉल डिटेल में आरोपी और पीड़िता के एक परिजन से मुख्य आरोपी की बात पिछले कई महीने से होती थी। पुलिस अब यह पता लगाने का प्रयास कर रही है कि जब पीड़ित पक्ष और आरोपी के बीच इतनी घनिष्ठता थी तो घटना के पीछे का कारण क्या है। वहीं सूत्रों का यह भी कहना है कि दोनों पक्षों की कॉल डिटेल इस मामले में अहम किरदार निभाएगी। आरोपी और पीड़ित पक्ष के बीच कॉल डिटेल रिकॉर्ड सामने आने के बाद अब जेल में बंद चारों आरोपियों ने खुद को बेकसूर बताते हुए ऑनर किलिंग का सनसनीखेज दावा किया है। आरोपियों का कहना है कि पीड़िता को उसकी मां और भाई ने मारा है। वहीं पीड़िता के परिजनों पर कहा कि आरोपी सजा से बचने के लिए यह दांव चल रहे हैं। उधर मामले की जांच एसआईटी कर रही है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने हाथरस गैंग रेप कांड की जांच कर रही एसआईटी को जांच के लिए और वक्त दे दिया है। एसआईटी अब 10 दिन के बाद अपनी रिपोर्ट सीएम को सौंपेगी। इसके पहले तीन सदस्यीय एसआईटी के गठन के वक्त सीएम ने एक हफ्ते के अंदर रिपोर्ट सौंपने का आदेश दिया था। इसकी मियाद आज पूरी हो रही थी। उम्मीद थी कि आज एसआईटी अपनी रिपोर्ट सीएम को सौंप देगी, लेकिन अब खबर यह है कि जांच के लिए और 10 दिन का वक्त दिया गया है। बीती 30 सितंबर को प्रदेश सरकार ने जांच दल का गठन किया था। एक सप्ताह से एसआईटी ने घटना से जुड़े हुए तमाम पहलुओं पर गहनता से जांच की। तीन सदस्यीय जांच दल में गृह विभाग के भगवान स्वरूप, डीआईजी चंद्र प्रकाश द्वितीय और आगरा पीएससी कमांडो पूनम शामिल है। बुधवार को भी जांच दल ने गांव पहुंचकर अपनी तफ्तीश को आगे बढ़ाया। इसके पहले दल ने पीड़ित परिवार के बयान दर्ज किए थे और पूरे घटनाक्रम का ब्यौरा दर्ज किया। इसके बाद जांच दल ने हाथरस के तत्कालीन एसपी विक्रांत वीर समेत घटना से जुड़े सभी पुलिस वालों के बयान लिए थे। अगले दिन जांच दल ने बागला अस्पताल में युवती के उपचार से संबंधित सभी चिकित्सकों और स्टाफ से बात कर दस्तावेज खंगाले थे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर हाथरस गैंगरेप पीड़िता के परिवार की सुरक्षा कड़ी कर दी गई। परिवार के सभी सदस्यों और घर के इर्द गिर्द को त्रिस्तरीय सुरक्षा घेरा तैयार कर दिया गया। बुधवार को पीड़िता के घर के बाहर मेटल डिटेक्टर और कुछ स्थानों पर सीसीटीवी कैमरे भी लगाए गए।
सीसीटीवी कैमरे लगाने के लिए अधिकारियों ने पीड़िता के परिवार से सहमति ली। हाथरस के एसडीएम ने बताया कि परिवार को ट्रिपल लेयर सुरक्षा दी गई है। साथ ही आज मेटल डिटेक्टर लगाए गए हैं और पीड़ित परिवार की सहमति के बाद कुछ जगहों पर सीसीटीवी कैमरे भी लगाए गए। अब किसी को भी मेन गेट पर जांच के बाद ही पीड़िता के घर में प्रवेश दिया जाएगा।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।